Simple harmonic motion करता हुआ जो भी जो भी सिंपल हार्मोनिक मोशन कर रहा है पार्टिकल या बॉडी, उसमें एनर्जी है और दो तरह की एनर्जी है। पहली तो kinetic energy due to motion, motion के कारण काइनेटिक एनर्जी है क्योंकि मोशन में है लगातार। अब कितनी काइनेटिक एनर्जी होगी किसी भी इंस्टेंट पर? काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला आपका, काइनेटिक एनर्जी कितनी है? Half m we square. तो काइनेटिक एनर्जी कितनी बनेगी? Half mass of the particle. और वेलोसिटी कितनी होती है? हम इनिशियली हम मान के चलते हैं कि मीन पोजीशन से स्टार्ट किया, तो वेलोसिटी का फॉर्मूला कितना होगा बोलो? हम्म A A omega cos omega t whole square. तो काइनेटिक एनर्जी कितनी हो गई? Half m A square omega square cos square omega t. एक तो यही सीधा सीधा फॉर्मूला बन जाता है काइनेटिक एनर्जी का, जूल में है ये काइनेटिक एनर्जी, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ आप ट्रांसफॉर्मेशन इसे कर सकते हैं, हाफ एम ए स्क्वायर और कॉस स्क्वायर थीटा को हम लिखेंगे one minus sine square omega t, ठीक है। K is equals to half m omega square A square minus A square sine square omega t. मैंने ए को मल्टीप्लाई कर लिया बस अंदर ब्रैकेट के, ठीक है। तो kinetic energy half m omega square A square, जरा देखना तो सही, ए साइन ओमेगा टी क्या होता है? ए साइन ओमेगा टी है वाई, तो ये A square sine square omega t बन गया आपका क्या? वाई स्क्वायर। तो एक ये फॉर्मूला आपका बन जाता है काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला, ठीक है। <clears throat> Kinetic energy भी है, और क्योंकि आपका पार्टिकल जो भी मूव कर रहा है वो हर वक्त, हर टाइम, हर हर इंस्टेंट पर किस में है? Under the influence of restoring force, restoring force के इन्फ्लुएंस में है वो। तो फिर इसमें एक और एनर्जी है जिसे हम बोलते हैं क्या? Potential energy. Potential energy. अब पोटेंशियल एनर्जी कितनी है सिंपल हार्मोनिक मोशन में? सिंपल हार्मोनिक मोशन करते हैं पार्टिकल की पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी?
ध्यान से समझना इसे, ध्यान से समझना। ये मीन पोजीशन है पार्टिकल की और पार्टिकल ऐसे ऐसे यहाँ मूव कर रहा है, ठीक है। ये मीन पोजीशन है, ये पॉजिटिव एक्सट्रीम है एम्पलीट्यूड ए तक, ये निगेटिव एक्सट्रीम है एम्पलीट्यूड ए तक, दोनों ही तरफ एक्सट्रीम तक कहा जाएगा एम्पलीट्यूड, ये पॉजिटिव ये निगेटिव एम्पलीट्यूड, ठीक है। अब किसी इंस्टेंट पर पार्टिकल यहाँ है, कितने डिस्टेंस पर है, वाई डिस्टेंस पर। पार्टिकल यहाँ है, वाई डिस्टेंस पर है, ठीक है। तो इस पर लगने वाली रिस्टोरिंग फोर्स कितनी होगी बताइए? इस पर लगने वाली restoring force in the direction opposite to the displacement कितनी रिस्टोरिंग फोर्स हो जाएगी? माइनस, हाँ बोलो, एम ओमेगा स्क्वायर वाई, है ना, निगेटिव भी तो होता ही। डिस्प्लेसमेंट अगर आ, ये ले रहे हैं तो फोर्स की डायरेक्शन इसकी अपोजिट है, एम ओमेगा स्क्वायर। अब ध्यान से समझना, ध्यान से देना, ये वाई डिस्प्लेसमेंट था, आपने इस फोर्स के अगेंस्ट बॉडी को छोटा सा डिस्प्लेसमेंट दिया, कितना छोटा सा डिस्प्लेसमेंट दिया, dy। तो वर्क करना पड़ेगा ना, कुछ कुछ वर्क करना पड़ेगा, ठीक। तो वर्क कितना करना पड़ेगा, Small amount of work done for displacing the body by small distance, कितना, dy, किसके अगेंस्ट, अगेंस्ट रिस्टोरिंग फोर्स। तो कितना होगा बताना जरा ध्यान से, ये d W is equal to F dot d y, ये तो बनेगा एफ डॉट डी वाई। अब देखना जरा ध्यान से, फोर्स और dy के बीच का एंगल कितना है, देखो ध्यान से, ये फोर्स फोर्स कहाँ एक्ट कर रही है, टुवर्ड्स मीन पोजीशन, लेकिन डिस्प्लेसमेंट आपने कहाँ दिया है, अवे फ्रॉम मीन पोजीशन। तो ये डी डब्ल्यू कितना बन गया बोलिए, D W is equal to F D Y cos one eighty, तो कितना हो गया minus F D Y. Then D W is equal to कितना, फोर्स कितना है, फोर्स ये रहा पहली एम ओमेगा स्क्वायर वाई, तो minus M omega square Y negative में है खुद ये, इंटू डी वाई। तो D W is equal to कितना बना, M omega square y d y. अब आपने अब आपने ये कौन सा कौन सी फोर्स कौन सा वर्क फाइंड करा, छोटा सा डिस्प्लेसमेंट dy देने के लिए, लेकिन एक्चुअली डिस्प्लेसमेंट तो आपने कहां से कहां तक का दिया है, यहां तक का दिया है। O से लेकर, मैं इस पॉइंट का नाम लिखता हूं P, O से लेकर P तक का आपने डिस्प्लेसमेंट दिया, कितना डिस्प्लेसमेंट दिया है, Y displacement दिया है। तो अब आपके पास क्या होगा, देखिए total work done for displacing the particle by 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 distance y, y distance। तो अब आपको क्या करना होगा, अब आपको इंटीग्रेट करना होगा dy का, कहाँ से, जीरो से लेकर के y तक। तो w is equals to integration zero to y dy कितना है, d sorry dw, dw कितना है, m omega square y dy, correct. Mass constant है, एंगुलर स्पीड ओमेगा कांस्टेंट है, तो इंटीग्रेशन क्या बचा, y dy zero to y। अब देखना जरा ध्यान से क्या बनेगा, m omega square y square by two from zero to y। मैंने इसे बाहर ले लिया, m omega square और y square minus zero square, तो वर्क कितना हो गया, half m omega square y square joule. And this work this work appear as what, potential energy. तो potential energy U is equals to हो गया half m omega square y square joule. ये पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला हो गया आपका। थोड़ा सा इसे अगर आप चाहें तो मॉडिफाई कर सकते हैं। क्या मॉडिफाई कर सकते हैं इसमें, पोटेंशियल एनर्जी कितनी फाइंड हुई, U is equals to half m omega square y square, तो U is equals to half m omega square y को लिख सकते हैं a square sine square omega t, ये भी जूल में, ये भी जूल में। ये आपका आ गया क्या बोलो, पोटेंशियल एनर्जी आ गई। ठीक है, पोटेंशियल एनर्जी कब आ गई, कब की पोटेंशियल एनर्जी है, जब पार्टिकल अपनी मीन पोजीशन से y distance पर है। कब की एनर्जी है, जब पार्टिकल अपनी मीन पोजीशन से y distance पर है। कब, जब पार्टिकल अपनी मीन पोजीशन से y distance पर है। और जब पार्टिकल अपनी मीन पोजीशन से y distance पर है उस टाइम काइनेटिक एनर्जी कितनी है, half m omega square a square minus y square. ये रही टोटल काइनेटिक एनर्जी। ठीक है, दो फॉर्मूले, काइनेटिक एनर्जी के फॉर्मूले में कॉस आ रहा है और पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्मूले में कितना आ रहा है बोलो, पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्मूले में साइन आ रहा है।
ठीक है, अब टोटल एनर्जी निकालनी पड़ेगी आपको। टोटल एनर्जी कितनी है? Total energy is equal to kinetic energy plus potential energy. देखना जरा ध्यान से, टोटल एनर्जी, टोटल एनर्जी को किससे लिखूं मैं? बस मैं टोटल एनर्जी लिख देता हूँ। टोटल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला कितना है देखना जरा ध्यान से। काइनेटिक एनर्जी है आपका half m a square omega square cos square omega t. कितनी है? Half m a square omega square cos square omega t. और पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला ये रहा, पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला कितना? Half m omega square a square sine square omega t. तो सिंपल सी बात है, टोटल एनर्जी में से क्या कॉमन ले लो, half m a square omega square ले लो, तो बचा cos square omega t plus sine square omega t, और ये मिलकर के क्या हो जाता है, वन हो जाता है। तो total energy of particle is equal to half m a square omega square joule. और बहुत ध्यान से देखिए कि टोटल एनर्जी के फॉर्मूले में आपका डिस्प्लेसमेंट आ ही नहीं रहा। टोटल एनर्जी के फॉर्मूले में जो भी आ रहा है, m constant है, a amplitude constant है और ओमेगा एंगुलर स्पीड भी कांस्टेंट है। तो इसका मतलब क्या होती है, टोटल एनर्जी is constant, ठीक, एट एवरी पोजीशन, हर जगह पोटेंशियल टोटल एनर्जी बिल्कुल कांस्टेंट बनी रहेगी। मतलब क्या हुआ कि अगर काइनेटिक एनर्जी घटेगी तो पोटेंशियल बढ़ जाएगी, पोटेंशियल घटेगी तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी अपने आप। हम्म ये फॉर्मूले हो गए हमारे पास सारे, करेक्ट। अब देखना अब तक हमारे पास कितनी इक्वेशंस आई हैं, कितनी इक्वेशंस आई हैं, क्लियर है यहां तक की बात टोटल एनर्जी की?